अगर आप इसमें भसड़ मचा देते हैं, मीठा, खट्टा, नमकीन, कड़वा, कटु, कसाय, आप इन्हें दोनों प्रकारों से समझ लीजिए। आप खाना खा रहे हैं उसके अंदर गड़बड़ ना करें। चूरमा ले लिया, मीठा हो गया, दही ले लिया, हल्का सा खट्टा हो गया, उसके अंदर नमक वगैरह डाल लिया। अगर आप इसके बारे में जानकारी डिटेल निकालोगे आपको पता चलेगा चिरायता में बहुत अच्छे अच्छे गुण है। चिरायता भी डाल सकते हो और इसे ले सकते हैं, ये आपके पित्त दोषों को नष्ट करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल सूर्यवंशी स्वागत करता हूं आपका अपने चैनल में। और आज की वीडियो में हम बात करेंगे आयुर्वेद में वर्णित छह रसों के बारे में। पिछली वीडियो में हमने जाना था सात धातुओं के बारे में और आज हम बात करेंगे छह रसों के बारे में, जिनका पिछली वीडियो में जिक्र कर दिया था कि हम अगली वीडियो में इसके बारे में बात करेंगे। तो महर्षि वाग्भट जी लिखते हैं, आयुर्वेद शास्त्र में रसों की संख्या छह है, मतलब छह प्रकार के रस, स्वाद, जिन्हें स्वाद भी कह सकते हैं आप, छह प्रकार के रस लिखे गए हैं। पहला है मीठा, दूसरा है खट्टा, ये सभी को पता होता है मीठा खट्टा स्वाद किस प्रकार का होता है। नमकीन अर्थात नमक का जो स्वाद होता है। तिक्त, ये आपका हो गया नीम के जैसा, तिक्त जो होता है कड़वा, वो नीम के जैसा, चिरायते के जैसा होता है। पांचवा आपका हो गया उष्ण, कटु, काली मिर्च। काली मिर्च का स्वाद आप सभी को पता होगा किस प्रकार का स्वाद होता है, ये आपका आ गया उष्ण के अंदर। तथा कसाय अर्थात कसेला, कसेला जो स्वाद है वह आंवले के अंदर होता है। अगर आप, आप आपने कभी आंवला खाया है तो आपको पता होगा कसेला जो रस होता है, स्वाद होता है, वो किस प्रकार का होता है। वो लिखते हैं ये सभी रस भिन्न भिन्न द्रवों में पाए जाते हैं। ये रस अंत की ओर से, अंत की ओर से बलवर्धक होते हैं, आगे की ओर बलवर्धक होते हैं। जैसे कसेला है कम बलवर्धक है, कटु है चरचरा भी आप इसे कह सकते हैं, यह कम बलवर्धक है। नीम तिक्त अर्थात कड़वा, यह भी कम बलवर्धक है। और लवण नमकीन, ये कड़वे से थोड़ा बेहतर है। खट्टा ये नमकीन से थोड़ा बेहतर है। और सबसे बलवर्धक है हमारा मीठा, जो मीठा रस है वह सबसे ज़्यादा बलवर्धक होता है। और इसके बाद सभी रस उत्तरोत्तर बलनाशक होते हैं।
इनके विपरीत बलनाशक होते हैं, बल का नाश करने वाले होते हैं। रसना अर्थात जीभ के द्वारा जिस रसास्वादन किया जाता है अथवा जो रसना का विषय है उसे रस कहते हैं। महर्षि वाग्भट जी लिखते हैं जीभ के द्वारा जिसका स्वाद लिया जाता है, मतलब जो स्वाद हमें प्राप्त होता है जीभ के द्वारा, उसे रस कहते हैं। अर्थात किसी द्रव्य का जब जीभ से संबंध होता है तब उसके रस की प्रतीति होती है कि यह मीठा है, खट्टा है आदि कैसा रस है। रसों के विशेष परिचय के लिए देखें अष्टांग हृदयम सूत्र स्थानम अध्याय दस। रसों के बारे में वहां पर विस्तार से वर्णन किया हुआ है अध्याय दस में, आयुर्वेद के सूत्र स्थान अध्याय दस में। तो वहां पर जब हम पहुंचेंगे तो उसके बारे में विस्तार से वर्णन कर देंगे। अभी जितना लिखा हुआ है उसको समझ लेते हैं अपने ज्ञान और बल के अनुसार। उसके बाद वो लिखते हैं रसों का वात आदि पर प्रभाव, अर्थात जो ये रस है उनका वात पित्त कफ पर किस प्रकार असर होता है, प्रभाव होता है, उसके लिए ये जानकारी महत्वपूर्ण है, ये जान लेना आप, थोड़ा सा अपना भी इसमें दिमाग लगाना। आप वीडियो को रिवाइंड करके देख लेना फिर से क्या क्या बोला है। मधुर, अमल, लवण ये वात दोष को नष्ट करने वाले हैं, तिक्त कटु कषाय कफ दोष को नष्ट करने वाले और कषाय तिक्त मधुर रस पित्त को नष्ट करते हैं। इसके विपरीत रस वात पित्त कफ के दोषों को बढ़ाते हैं। यहाँ पर आप इस प्रकार भी ले सकते हैं कि जैसे यहाँ पर लिखा कि मधुर मीठा, मीठा द्रव्य जो भी है वह वात दोष को नष्ट करेगा। अमल खट्टा, जैसे नींबू, नींबू अगर आप ले रहे हैं तो वह वात दोष को नष्ट करेगा। लवण अगर आप पानी के अंदर सेंधा नमक डालकर पी रहे हैं तो वह वात दोष को नष्ट करेगा। और अगर ये तीनों चीजें एक चीज के अंदर है तब भी वह वात दोष को नष्ट करेगा। आप इन्हें दोनों प्रकारों से समझ लीजिए। पानी के अंदर नींबू डाल दिया, मीठा डाल दिया और नमक डाल दिया। मीठा आप बढ़िया डालिए, चीनी मत डालिए, खांड वगैरह शक्कर वगैरह वो चीज़ डालिए, वो बढ़िया चीज़ है। अब वो बढ़िया वाला मीठा डालिए, अगर वो डाल रहे हैं तो वह वात दोष को नष्ट करेगा। आप सिंगल ले लीजिए तब भी वह वात दोष को नष्ट करेगा। तीनों को मिला करके लेते हैं तो वह और भी ज़्यादा प्रभावशाली हो जाता है। कहने का अर्थार्थ ये है। तिक्त कटु कषाय, जिस खाने के अंदर, जिस द्रव्य के अंदर कड़वापन है, चरचरापन है और कसेलापन है, यह कफ, कफ दोषों को नष्ट करता है। यह सिंगल हो तब भी यह कफ दो, दोषों को नष्ट करेगा, और तीनों रस एक चीज के अंदर हो तब भी यह कफ दोष को नष्ट करेगा। कहने का मतलब यह है कसाय तिक्त मधुर कसेला कड़वा और मीठा, ये तीनों रस पित्त को नष्ट करते हैं, बढ़े हुए पित्त को नष्ट करते हैं। इसके विपरीत रस, इसके विपरीत रस वात पित्त कफ दोषों को बढ़ा देते हैं। सिंपल सी बात है। आप खाना खा रहे हैं उसके अंदर गड़बड़ ना करें। आपने चूरमा ले लिया, मीठा है, आज मंगलवार है तो मंगलवार के दिन के ऊपर आपको एक उदाहरण दे देता हूँ। सुबह सुबह आपने व्रत वगैरह किया हुआ है तो चूरमा बनता उनके घर में, जो व्रत वगैरह रखते हैं मंगलवार का उनको पता है, चूरमा बनता है घी से, शक्कर से और रोटी के अंदर मिला करके उसे ए, मतलब मिलाया जाता है, मिक्स किया जाता है तीनों चीज़ों को। काफ़ी लोग कूट करके बनाते हैं, कोई उसन करके मतलब मोर करके बनाते हैं, मोरना बोलते हैं हमारी भाषा में। आप कमेंट करना आपकी भाषा में क्या बोलते हैं। चूरमा ले लिया, मीठा हो गया, दही ले लिया, हल्का सा खट्टा हो गया, उसके अंदर नमक वगैरह डाल लिया, ये आपके तीनों चीज़ें हो गई, मधुर, अमल, लवण। ये आपका खाना हो गया वात दोष को नष्ट करने वाला। इसके अलावा अगर आप इसमें भसड़ मचा देते हैं इस खाने के अंदर, साथ में घर वालों ने दाल परोस दी कि इसके साथ दाल भी चलने दे भाई, अब वो नुकसानदायक हो जाएगा। यहाँ पे वो बोलते हैं ऐसा खाना नुकसानदायक है, आप तीन रसों का सेवन कीजिए। कुछ चीज़ें हैं जैसे अचार है, उसके अंदर छः के छः रस होते हैं तो उसे आप ले सकते हैं। ये मतलब खाना है जो भरपेट आप खा रहे हैं वो कुछ इस प्रकार का लीजिए। अगर आपको वात दोष नष्ट करनी है, सब है उनकी बात ही अलग है। वात दोष को नष्ट करना है तो जैसे मैंने अभी आपको बताया, इस दोष ये इस प्रकार का खाना आप लीजिए। कसाय, कसेला, तिक्त अर्थात कड़वा और मीठा, इस प्रकार का खाना अगर आप खा रहे हैं तो यह पित्त को नष्ट करेगा। दही है, दही के अंदर थोड़ा सा ना मात्र मा, मा, मामले में मतलब कड़वा वगैरह कसेला ज़्यादा ना हो, उस मामले में इस समय दही के अंदर थोड़ा सा त्रिफला डाल दीजिए, हरड़ का चूर्ण डाल दीजिए, ये आपका कसेला हो गया। मीठा डाल दीजिए उसके अंदर मिश्री, सबसे पहले मिश्री ही डलेगी दही के अंदर, उसके बाद कसेला। और अगर आप चाहते हैं तो कुछ चिरायते का चूर्ण चुटकी भर भी डाल सकते हैं। चिरायता बहुत अच्छी चीज़ है, अगर आप इसके बारे में जानकारी डिटेल निकालोगे आपको पता चलेगा चिरायता में बहुत अच्छे अच्छे गुण हैं। चिरायता भी डाल सकते हो और इसे ले सकते हैं, ये आपके पित्त दोषों को नष्ट करते हैं। आगे महर्षि वाग्भट जी लिखते हैं, रसों का वात आदि पर किस प्रकार प्रभाव पड़ता है इसकी चर्चा भगवान पुनर्वसु ने इस प्रकार की है। एक पद है यहाँ पर संस्कृत में, उसका अर्थ है कि तीन तीन रस एक एक दोष को पैदा करते हैं और तीन तीन ही रस एक एक दोष को शांत भी करते हैं।
यथा कटु तिक्त कषाय रस वात दोष को उत्पन्न करते हैं, मधुर अमल लवण रस इसे शांत करते हैं, कटु अमल लवण रस पित्त दोष को उत्पन्न करते हैं, मधुर तिक्त कषाय रस इसे शांत करते हैं, कटु अमल लवण रस कफ को उत्पन्न करते हैं और कटु तिक्त कषाय इसे शांत करते हैं। यही अभिप्राय महर्षि वाग्भट जी का भी है। तो दोस्तों ये थे हमारे छह रस। इन्हें आप, आपको किस प्रकार इस्तेमाल करना चाहिए, किस किस समस्या में किस किस रस को अधिक लेना चाहिए या किसका त्याग करना चाहिए, वह हमने जाना इस वीडियो में। तो वीडियो बड़ी ही ज्ञानवर्धक थी और अगली वीडियो भी ज्ञानवर्धक होने वाली है, क्योंकि अगली वीडियो में हम तीन प्रकार के द्रव्य के बारे में बात करेंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। इसके अलावा अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि हम इसी प्रकार की जानकारी अपने वीडियो के माध्यम से आपको देते रहते हैं। बाकी धन्यवाद दोस्तों वीडियो को पूरा देखने के लिए।